सोचा नहीं था वीडियो शुरू होने से पहले बुरी खबर दूंगा भाई साहब, लेकिन ब्रेकिंग न्यूज़ तो यही है। बता ही देता हूं, Jasprit Bumrah officially T20 world cup से बाहर हो चुके हैं। उनकी जगह कोई रिप्लेसमेंट अनाउंस तो नहीं हुआ है, लेकिन दीपक चहर या शमी में से कोई एक वर्ल्ड कप खेलने जाएगा, तय बात है।
ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है।
नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak. देखना शुरू कर चुके हैं आप Surya Kumar Yadav स्पेशल Run Tantra. क्या बात है, फिर से सूर्या भैया? अरे क्यों नहीं भाई, जरा नंबरों पर नजर डालो। इस साल Surya Kumar Yadav ने 22 मैच खेले, इसमें उन्होंने 42 के एवरेज और 185 के स्ट्राइक रेट के साथ 793 रन बनाए।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
एक ही साल में सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान के नाम है, जिन्होंने पिछले साल एक कैलेंडर ईयर में 1326 रन बनाए थे। लेकिन इस साल T20 में रन बनाने के मामले में सूर्या सबसे आगे हैं और वो रिजवान को एक नहीं डबल दुलत्ती मार सकते हैं। एक तो साल में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक और वर्ल्ड कप में कम से कम पांच मैच Team India खेलेगी, उसके बाद भी कुछ T20 मैच होंगे, यानी रिजवान का 1326 वाला रिकॉर्ड तो गियो।
अच्छा लगा, मेरा कलेजा ठंडा हो गया।
ऊपर से दुनिया के नंबर वन T20 बल्लेबाज सूर्या इसी हफ्ते बन सकते हैं। आईसीसी की ऑफिशियल रैंकिंग बुधवार सुबह जारी होती है। पिछले हफ्ते इसमें सूर्या भैया नंबर दो पर थे और इस बीच इन्होंने दो हाफ सेंचुरी मार दी है। ऊपर से रिजवान इस बीच एक मैच मिस कर चुके हैं और दूसरे मैच में एक रन बनाकर आउट हो गए। यानी वेडनेसडे की सुबह जब आप उठेंगे तो हो सकता है आपको टॉप पर Surya Kumar Yadav मिले। वैसे भी बुमराह के बाद वर्ल्ड कप जिताने की सबसे बड़ी उम्मीद सूर्या भैया ही है। लेकिन जिताने से याद आया, मैं आपको जिता सकता हूं महिंद्रा थार। अरे तू क्या जिताएगा, My11Circle ऐप वाले जिताएंगे। हाँ ये बात भी सही है बउआ भाई, इसलिए मैं बोल रहा हूं इस ऐप को डाउनलोड तो कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया उस पर क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड करो और कैसे आप जीतोगे महिंद्रा थार वो मैं आगे बताऊंगा मेरे यार। फिलहाल बात कर लेते हैं आज होने वाले मैच की। तीसरा T20 मैच आज खेला जाएगा जो कि इंदौर में होना है। इंदौर का ग्राउंड छोटा है, अगर सूर्य भैया ने गुवाहाटी में 277 की स्ट्राइक रेट से रन बना दिए तो यहां पर तो भैया एकदम ऐसी फायर लगाएंगे कि मध्य प्रदेश फायर डिपार्टमेंट को दो चार गाड़ियां एक्स्ट्रा ही खड़ी कर देनी चाहिए वहां पे। जो लोग मैच देखने जा रहे हैं उनसे भी मेरी गुजारिश है कि हेलमेट पहनकर जाएं, छक्कों की बारिश होने की संभावना है। सिर्फ सूर्या ही क्यों, इंडिया के टॉप फोर बेहतरीन फॉर्म में है। दिक्कत है तो गेंदबाजी की साइड से। अगर हमारे बल्लेबाजों ने रिकॉर्ड टोटल न बनाया होता तो ऐसा समझ लो कि दूसरी सीरीज में दूसरी बार हम 200 से ऊपर का टारगेट डिफेंड न कर पाते।
सही पकड़े हैं।
पहले तो हम भुवनेश्वर कुमार से सॉरी बोल देते हैं क्योंकि हमें ये समझ में आ गया कि दिक्कत उनमें नहीं थी, दिक्कत तो ये 19वें ओवर में है, जो भी फेंकता है पेला जाता है। बॉयकॉट गैंग से मेरी गुजारिश है कि बॉलीवुड से फुर्सत मिले तो थोड़ा 19वें ओवर को भी बॉयकॉट करने की तरफ ध्यान देना चाहिए, नहीं देना चाहिए। और आज तो वैसे भी इंडिया सीरीज जीतकर मैच खेलने जा रही है, इसलिए कई खिलाड़ियों को आराम दिया जा सकता है। यह बात तो तय है कि KL Rahul और Virat Kohli को आज के मैच में आराम दे दिया गया है।
गेंदबाजों में अर्शदीप की जगह उमेश यादव ले सकते हैं, अश्विन की जगह चहल वापसी कर सकते हैं। क्या ये नए गेंदबाज हमारी फ्लॉप हुई गेंदबाजी में जान डाल सकते हैं? वो तो आज के मैच में देखने के बाद अपने को पता लगेगा। लेकिन एक चीज जो मुझे अभी भी पता है वो ये है कि My11Circle ऐप पर बंपर प्राइस बांटे जा रहे हैं। आपको क्या लगता है फालतू में इस ऐप को डाउनलोड कौन करे, कौन ही जीतता है यहाँ पे? तो भाई साहब इन लोगों से मिलो। महाराष्ट्र के प्रवीण जाधव जी, इन्होंने My11Circle ऐप पर जीती है एक ब्रांड न्यू ऑडी कार। तो आप भी किस चीज का वेट कर रहे हो? वो ऑडी जीते, आप महिंद्रा थार जीत सकते हो। फटाफट से डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया उस पर क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड करो और आज होने वाले मैच में अपन मिलकर इसमें अपनी टीम बनाएंगे, मेगा कॉन्टेस्ट में इसको खिलाएंगे और थार अपने घर लेकर जाएंगे। और हाँ, डाउनलोड करोगे तो पंद्रह सौ का ज्वाइनिंग बोनस भी है। जी हाँ, पंद्रह सौ रुपए का। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया उस पर क्लिक करके डाउनलोड करो। फिलहाल हम साउथ अफ्रीका की टीम की बात कर लेते हैं। अगर आप साउथ अफ्रीका के फैन हैं तो इस महीने आपको बाल कटाने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि आपने फ्रस्ट्रेशन में नोच ही लिए होंगे। दोनों ही मैचों में साउथ अफ्रीका टॉप ऑर्डर की गलती से मैच हारा है। अगर तिरुवनंत वाले मैच में एक दो अफ्रीकी बल्लेबाज भी थोड़ा सब्र का फल खा लेते तो हालत इतनी बुरी नहीं होती। इसी तरह दूसरे मैच में दो सौ सैंतीस का पीछा करने के बावजूद अफ्रीका सिर्फ सोलह रन से हारा। अगर डिकॉक ने शुरुआत में अपनी इनिंग थोड़ी अच्छी पेश कर ली होती, फिर कप्तान Temba Bavuma पहला ओवर मेडन न खेलते, या फिर अर्शदीप को एक ही ओवर में साउथ अफ्रीका वाले दो विकेट न देते, तो जिस तरह से वनडे का सबसे बेहतरीन चेस साउथ अफ्रीका के नाम है, उसी तरह T20 भी उन्हीं के नाम हो जानी थी। लेकिन देखो, क्रिकेट किंतु या परंतु का खेल नहीं है। अब कुल मिलाकर तो बात यही है कि इंडिया दो जीरो से सीरीज जीत गई है और आज इंदौर में तीन जीरो करके Rohit Sharma के लड़के ये दौरा अपने नाम कर सकते हैं। रिजल्ट चाहे जो भी हो, लेकिन ये तो तय है कि इंदौर में रन बाल्टी भर भर के बनेंगे। इसलिए आज की अपनी My11Circle ऐप वाली टीम में हम बल्लेबाज भरने वाले हैं। विकेट कीपर डिकॉक हैं, बल्लेबाजी Temba Bavuma, Rohit Sharma, Miller, Markram और Surya Kumar Yadav करेंगे। ऑलराउंडर बनाएंगे केशव महाराज जी को और अक्षर पटेल को, जबकि गेंदबाजी कर रहे हैं अर्शदीप सिंह, दीपक चहर और रबाड़ा। मार्करम को मैंने अपना कैप्टन चुना है, जबकि Rohit Sharma बनेंगे हमारे उपकप्तान। लेकिन याद रखें, My11Circle ऐप पर आप मैच की पहली गेंद होने तक अपनी टीम बदल सकते हैं और लाइनअप टॉस के बाद अनाउंस होगी, इसलिए टॉस होने के बाद ही अपनी टीम बनाइएगा और महिंद्रा थार जीतने का फुल मौका पाइएगा। लेकिन उससे पहले डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड करना। जल्दी से डाउनलोड करो, पंद्रह सौ का ज्वाइनिंग बोनस भी आपको मिल सकता है। लेकिन याद रखना, this game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk. बाकी जाने से पहले और एक बार मैं आपसे अंगूठा लगाने की अपील करूंगा, बोले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, Facebook पे देख रहे हो तो पेज को लाइक करना, इंस्टाग्राम पे भी राम राम बोलना और डिस्क्रिप्शन में अपने नाम के साथ कहां से आप देख रहे हो, देश या विदेश के किस कोने से आप देख रहे हो, उस जगह का नाम भी जरूर लिखना और यह भी बताना गेस करके कि क्या लगता है आज सूर्य फिर उदय होगा या शर्मा जी का लड़का धोएगा या शर्मा जी का दामाद। एक मिनट, ये तो शायद नहीं खेल रहे। जो भी लगे आपको कौन है इंडिया का टॉप प्लेयर आज के मैच में, उसका नाम गेस करके बताओ। Thank you for watching, कल मिलते हैं, जय हिंद।